तो चलो प्यारे बच्चे इस वाले question को देखो कि यह क्या कहता है कहता है यह पार्टिकिल मुविन सरकल अफ रैडियस वन ठीक ना रैडियस दो है वो वन सेंटीमीटर है पार्टिकल का और उसकी जो वेलासिटी है वो है 2T इतना सेंटीमीटर पर सेकेंड जो वेलासिटी है यह कहता है find the radial acceleration of the particle particle की जो वेलासिटी है वो वेरियेवल है तो यह जो मोशन है यह जो मोशन हो नान उनिफॉर्म सर्कूलर मोशन है नान उनिफॉर्म नान उनिफॉर्म सर्कूलर मोशन है प्यारे बच्चों तो अगर नान उनिफॉर्म सर्कूलर मोशन है तो हमेशा यहाद रगना इस पार्टिकल के पास दो acceleration होता है एक तो acceleration center की तरह होता है जो centripetal acceleration या radial acceleration का रहाता है और अगर पार्टिकिल ऐसे चला है ऐसे चला सर्कल में तो एक एक्सलेशन तो यहां से टेंजेंचियल एक्सलेशन होता है ठीकिना जो यह वाली जो टेंजेंचियल एक्सलेशन यह वाली यह दो टाइप की एक्सेलेशन होती है, non-uniform circular motion है, तो इनका जो resultant है, वो net acceleration कुछ इस point पे इधर जाएगा, जो कि this is the net acceleration of the particle और जो कि इस से कुछ alpha degree पे जाएगा, माल लेते हैं, तो यह बेक्टर लॉस है अगर देखोगे, तो यह यहाँ पे यह वाला जो वेक्टर है यह जितना उतना यह होगा तो यहां से और यह टेंजेंचल यहां से अलफा भी निकाल सकते हो तो टैन अलफा की वेलू जो आ जाएगी तो यह तो पूछा नहीं बैसिकली रेडियल और वह बड़ आपको कभी निकालने की जुरूत पर सकती है किसी भी कोश्चन में इसलिए मैंने इसको डिसकस कर दिया तो चलिए सबसे पहले स्टार्ट करते हैं रेडियल एक्सलेशन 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 रेडियल एक्सलेशन या सेंट्रिपीटल एक्सलेशन तो सेंट्रिपीटल एक्सलेशन जो होता है वो होता है भी असकोर अबर आर या आर उमेगा असकोर ये वाली चीज़ तो सबसे पहले जो वेलासिटी है वो टू टी है तो जब टाइम वन सेकेंड होगा तो जो वेलास देट इस 2 का स्कार अपन 1 देट इस 4, 4 cm per second square, this is the problem number first, तो यह अपना first जो problem है, उसका solution है, दूसरा पार्ट यह पुछा है, find the tangential acceleration, tangential acceleration means, जो acceleration, speed change होने की वज़े से, यह जो particle है, इसकी speed बदल लई, velocity बदल लई है, तो इसकी वज़े से, यह जो acceleration आ रहा है, यह वाली acceleration, इस acceleration को मुझे निकालना बच्चो, तो इस acceleration को कब निकालना है, जब 1 second बीच चुका होगा, तो 1 second बात जो यह acceleration होता, tangential acceleration, उसकी value होती है, डीवी ओवर डीटी, ठीक है, और डीवी ओवर डीटी, यहां से तुम देखोगे, तो भीज, भीज की value कितनी है, 2T है, यह part B है, भीज equal to 2T है, तो यहां से देखोगे, तो 2, और obviously, यह 2 centimeter per second square आ गया, जो की, एक constant है, time independent, यह क्या है, time dependent करी नहीं रहा है, ठीक न, this is the time independent, this is time, this is time independent, यह किसी भी time, hard time acceleration, यह इतना ही रहेगा, यह change नहीं होगा, तो अगर आप net acceleration की बात करोगे, तो net acceleration कैसे आता, इन दोनों का resultant, यह जो net acceleration है, वो इन दोनों का resultant है, भाई, एक बार ऐसे भी देख सकते हो, अगर आप नहीं समझे में आ रहा होगा, भाई, बहुत basic है, बहुत आसान है, यह radial आया, center की तरफ, और tangential आया, ऐसे, perpendicular, तो net acceleration इनका vector resultant आ जाएगा न, कुछ इधर आ जाएगा, तो net acceleration जो A है, ऐसे particle circle में जा रहा था, the particle is doing something like this, particle यहाँ पर था, तो net acceleration जो है, वो अंडर रूट रहेगा, किसका, 80 का square प्लस AC का square, तो 80 का square जो है, that is 4 का square, और प्लस 2 का square, अंडर रूट, तो finally जब इसको देखोगे, तो यह जाएगा 20 meter per second square, that is the net acceleration, centimeter में ता सब, तो यह जो है, उस particle का net acceleration होगा, तो इसके हमने तीनों part solve कर दिए, तो I hope कि आपको समझ में आ गया होगा, thanks for watching this video, और अपना बहुत ख्याल रखो, और मेरे चैनल के साथ जुड़े रहो,